स्वामी विवेकानंद एक डॉक्टर का बहुत सम्मान करते थे. वह उनसे कहते थे कि आप मन, वचन, करम और आचरन से सन्यासी हैं, मुझे आपके भीतर बड़े सद्गुनों के दर्शन होते हैं. डॉक्टर साहब बेहत साधारन तरीके से रहते थे. उन्हें देखतर कोई य इसने एक मजदूर को बुलाया था और दर्वाजे पर खड़ा उसका इंकजार कर रहा था. उधर से जा रहे डॉक्टर साहब को सामान्य व्यक्ति समझ उनसे बोला कि छट ठीक करने में आप मेरी मदद कर दे. मजदूर को बुलाया था वह आया नहीं. मैं आपको पारिश् उसी सड़क से वहां के एक प्रतिष्टित व्यक्ति गुजर रहे थे. डॉक्टर साहब को यह सब करते हुए देख वह बोले यह आप क्या कर रही है जवाब मिला आज मुझे रोगियों के इलाज बदली यह काम ज्यादा ठीक लगा. इस सज्जन में मुझसे सहायता मांगी सो मैं मदद कर रहा हूँ. जब यह बात छोपड़ी वाले उस व्यक्ति ने सुनी तो वह पानी पानी हो गया. वह उनके पेर पकर कर बोला मुझे नहीं मालूम था कि आप इतने बड़े आदमी हैं डॉक्टर साहब ने कहा मैं और मेरे एक मित्र विबेकानन्द मानते हैं कि धर्न को किताबों से निकाल कर आचरण में ढालना होगा. आपने तो मुझे अपनी धर्न को आचरण में ढालने का सुफसर दिया. मुझे आज बहुत बड़ा लाब हुआ है यह थे बंगाल के प्रख्यात डॉक्टर नाग. बातने विबेकानन्द ने उनकी यह कहानी सुना है.